नमस्कार, मैं हूँ shweta ranjan, आप देख रहे हैं NationalKhabar. देश में जो मौजूदा हालात हैं वो बहुत ही बेकाबू हो चले हैं। कोई भी प्रदेश, कोई भी राज्य जो है संक्रमण से अछूता नहीं दिख रहा और हर जगह हालात जो है हाथ से निकलते दिखाई दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश में भी जनता बेहाल है, पीड़ित है, त्राहिमाम का जो नजारा है हर तरफ देखने को मिल रहा है। लेकिन उत्तर प्रदेश में एक खास बात और भी है कि वहां राजनेता जो है, जो जो सत्ता में बैठी सरकार है, उसके खुद के राजनेता, खुद के विधायक, खुद के सांसद लगातार सवाल उठा रहे हैं कि स्थितियां जो हैं वो सही नहीं हैं और साथ ही साथ जो वहां प्रशासन है, एडमिनिस्ट्रेशन है, जो वहां ऑफिसर्स हैं, वो भी जैसे अपनी धुन में मस्त हैं, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। चाहे VIP हो, वीवीआईपी हो या कोई हो, किसी का जवाब देना वो उचित नहीं समझते हैं। पिछले दिनों आपने देखा भी था कि ट्विटर पर वी के सिंह को लिखना पड़ा था, जो केंद्रीय मंत्री हैं, उनको लिखना पड़ा अपने ही सांसद, अपने ही संसद क्षेत्र के लिए कि उनको एक बिस्तर, एक बेड चाहिए जहां पर उनके किसी जानने वाले को उनको एडमिट कराना था। डीएम ने रिप्लाई नहीं किया, हालांकि मामला बाद में सुलझ गया। लेकिन इस तरह की बातें जो हैं वो रोजाना देखने को मिल रही हैं। अभी पिछले दिनों एक और मामला ऐसा हुआ कि उमर अब्दुल्ला, जो कि जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्होंने भी एक ट्वीट किया था कि नोएडा में डीएम को टैग भी किया था उन्होंने, और उन्होंने कहा था कि किसी कोरोना पेशेंट के लिए परिचित है उनका, उनको एक हॉस्पिटल में बेड चाहिए था। हालांकि फायदा मिला उनको इस बात का कि नहीं मिला, लेकिन उनको डीएम की ओर से जवाब नहीं मिला। तो कोई भी हो, जो सरकार में जो वहां पे कार्यरत अफसर हैं, वो बिल्कुल अपने कान में जैसे रुई ठूंस के बैठे हैं, कोई जवाब देना भी उचित नहीं समझ रहा है। हालात जो हैं वो बेकाबू हो रहे हैं। मैं बताना चाहूंगी आपको, इसकी शुरुआत जो हुई थी वो हुई थी एक मंत्री हैं उत्तर प्रदेश में, ब्रजेश पाठक, उनके माध्यम से उन्होंने भी इस पर आवाज उठाई थी कि प्रदेश में जो स्थिति है वो खराब है, और उन्होंने एक पत्र भी लिखा था, एक चिट्ठी उनको लिखनी पड़ गई थी, और उन्होंने एक पत्र लिखकर बताया था कि कैसे प्राइवेट अस्पतालों में टेस्ट जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं, सरकारी अस्पतालों को डिमांड के हिसाब से टेस्ट किट नहीं मिल रहे हैं। उन्होंने बाकायदा ये बात चिट्ठी में लिखी थी। अधिकारी उनकी अनसुनी कर रहे हैं, इसलिए उनको मजबूरी वश ये चिट्ठी लिखनी पड़ी है।
लेकिन दो हफ़्ते बीत गए इस बात को और कोरोना टेस्ट का जो काम है वो अभी भी उतना ही मुश्किल, उतना ही पेचीदा चल रहा है। अधिकारियों ने उनकी बात को अनसुनी कर दी, उनकी चिट्ठी को लगता है किसी ठंडे बस्ते में डाल दिया और जो उत्तर प्रदेश में टेस्टिंग का खेल चल रहा है इसको लेकर तमाम अलग अलग लोग जो हैं सवाल उठा रहे हैं। खुद उन सत्ता में बैठी जो पार्टी है उसके लोग भी लिख रहे हैं, लगातार इस मुद्दे पर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, जैसे बीजेपी सांसद कौशल किशोर, उन्होंने भी आवाज़ उठाई और मोहनलालगंज के बीजेपी सांसद कौशल किशोर जो हैं वो काफ़ी एक मुखर नेता के तौर पे जाने जाते हैं। अराजकता के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाते हुए कहा कि जो निजी अस्पताल हैं उसमें ऑक्सीजन सप्लायर्स आपूर्ति नहीं कर रहे हैं, सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है। सीएम को एक पत्र भी लिखा, सांसद ने चुनाव आयोग से अनुरोध किया कि यूपी में जो चुनाव पंचायत चुनाव है उनको टाल भी दिए जाएँ। हालाँकि उनका अनुरोध, जैसे आप जानते हैं अभी माहौल कैसा है, हाल कैसा है, पूरे देश में मुझे लगता है दो चार चेहरे ऐसे हैं जिनकी बात इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा चाहे आप सांसद हो, विधायक हो, आपकी बात आई गई हो जाती है, किसी ठंडे बस्ते में डाल दी जाती है, चाहे आप चिट्ठी लिखें, चाहे कोई शिकायत लिखें। तो जो पंचायत चुनाव के दौरान आपको पता है कि कई 700 से अधिक शिक्षकों की मृत्यु हो गई, मौत हो गई और उसके बाद भी मतगणना को लेकर सवाल उठे। हालाँकि लोग लगातार अनुरोध कर रहे थे कि ये सब जो संक्रमण जितनी तेज़ी से फैल रहा है इसको रोक लगाया जाए। मेरठ के सांसद ने भी मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी को खत लिखा था और उन्होंने, राजेंद्र अग्रवाल ने उन, उन्होंने भी बताया कि ऑक्सीजन की जो कमी है वो प्रदेश में बहुत ही भयंकर है, भयावह है और इस ओर सरकार जो है ध्यान दे। मरीजों की भर्ती अस्पताल में नहीं हो रही है, लोग मर रहे हैं। अपने अपने स्तर पर जो भी थोड़ा बहुत कोई कर सकता है, एक नेता, विधायक प्रदेश का, वो कोशिश कर रहा है कि आवाज़ उठाए और अपनी आवाज़ पहुंचाए सत्ता में बैठे लोगों तक, लेकिन जैसे उनकी आवाज़ वहाँ तक पहुँच नहीं पा रही है। भदोही से बीजेपी विधायक ने भी उठाए थे सवाल और उन्होंने कहा था कि औराई भदोही के बीजेपी जो विधायक है दीनानाथ भास्कर, उन्होंने भी मुख्यमंत्री को पत्र लिखा और कहा था कि भाजपा जिला सचिव की कोविड से संबंधित मौत की वो जाँच करवाएँ। तो एक अस्पताल में उनका निधन हो गया था, ये भी अपनी बात बेबाकी से रख रहे थे। ब्रजेश पाठक ने इसकी शुरुआत की दी, कर दी थी। प्रशासन जो है वो सबकी अनसुनी कर रहा है, किसी की कोई मदद नहीं की जा रही है। तो मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि लखीमपुर खीरी के गोला के बीजेपी विधायक अरविंद गिरी ने भी डीएम को खत लिखा था और उन्होंने मांग की थी कि दो दर्जन से ज्यादा सहयोगियों की मौत ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण, उसकी कमी के कारण हो गई है, सैकड़ों लोग मर रहे हैं। उन्होंने अपना जो उनका निर्वाचन क्षेत्र है उसके लिए बेड और चिकित्सा सुविधा को बढ़ाने के लिए और दुरुस्त करने के लिए उन्होंने ये मांग की थी एक खत के माध्यम से, लेकिन जैसे उनका खत भी या तो नहीं पढ़ा गया या नहीं ध्यान दिया गया। इस तरह के जो माहौल है अभी प्रशासन और जो सर, राजनेता हैं उनके बीच एक गैप बन गया है। लोग लगातार लिख रहे हैं लेकिन डीएम हो या कोई भी प्रशासनिक अधिकारी कुछ भी सुनने को तैयार नहीं है। यहाँ तक कि आप देखिए इस पर लोग ब्लेम गेम की भी राजनीति कर रहे हैं। अगर आप देखें तो बीजेपी यूपी के प्रवक्ता हीरो वाजपेयी ने भी कहा है कि अभी हमें ब्लेम गेम से ऊपर उठ जाना चाहिए। ये नवभारत टाइम्स में ये खबर छपी है कि ऐसा हीरो वाजपेयी ने कहा है और इस जो ब्लेम गेम से हटकर हम दुरुस्त करें पूरे सिस्टम को, चिकित्सा सुविधाओं को बढ़ाएं, तो उत्तर प्रदेश में जो हालात हैं उसके लिए बहुत ज्यादा, बहुत हद तक जो अव्यवस्था है और खस्ताहाल हालत है उसके लिए बहुत हद तक आपसी जो राजनेताओं, प्रशासनिक अधिकारियों के बीच जो एक गैप है, बातों को अनसुना किया जा रहा है या ध्यान नहीं दिया जा रहा है या सत्ता में बैठे लोग बहरे हो चुके हैं, उनको सुनाई नहीं दे रही लोगों की तकलीफें। क्या वजह है? आप क्या सोचते हैं? अपनी राय लिखें। फिलहाल आप मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।